नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। हम लोग भी बहुत अच्छे हैं। स्वागत करती हूँ अपने सारे दोस्तों का आपके अपने ही चैनल mesaheli पर। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बालों के लिए बहुत ही रामबाण जो नुस्खा है वो। आपके बाल यदि बहुत ज़्यादा गिर रहे हैं, बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं, बाल रूखे सूखे दो मुँहे हो चुके हैं, बाल एकदम से ड्राई हो चुके हैं, एकदम झाड़ू के जैसे हो चुके हैं, तो आज की जो रेमेडी है वो सारे ही समस्याओं से आपको निजात दिलाएगा। तो यहाँ पर मैं ली हूँ ये मेथी दाना, फेनुग्रीक सीड है। ये हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है, बहुत ही ज़्यादा कारगर है। यदि आप ये मेथी दाना के पानी से भी यदि आप अपने बालों को धोते हैं तो भी आपके बाल बहुत ही ज़्यादा चमकदार, मुलायम और तेज़ी से लंबा होता है। तो आपको यदि मालूम है मेथी दाना का फ़ायदा तो आप लोग तो पहले से ही समझ गए होंगे, और नहीं मालूम है तो चलिए आज जो मैं रेमेडी आपको बना के दिखाऊंगी वो हर कोई बना सकते हैं। इसको बनाना एकदम आसान है, बस कुछ ही चीज़ों से आज मैं बनाने वाली हूँ। दोस्तों वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ रिक्वेस्ट करती हूँ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो यहाँ पर चाहिए हमें कुछ सामग्री। तो यहाँ पर लेंगे करी पत्ता, जिसे कि मीठे नीम के नाम से भी जाना जाता है, और ये साउथ इंडियन खाना में खासकर इसके इस्तेमाल होते हैं। तो यदि आप लोग करी पत्ता को पहचान रहे हैं तो आपके लिए बहुत ही अच्छी बात है, और यदि नहीं पहचान रहे हैं तो आप इसे मीठे नीम के नाम से ज़रूर जानते होंगे। तो यहाँ पर आप करी पत्ता अपने हिसाब से ले सकते हैं। और दोस्तों आज का जो रेमेडी है इसे आप बना के स्टोर भी कर सकते हैं, तो आप चाहें तो ज़्यादा भी इसको बना सकते हैं। तो यहाँ पर करीब आधा मुट्ठी के जितना करी लीव्स ले ली हूँ और इसको अच्छे से डंठल से अलग करके कोई भी बर्तन में आप रख लें, क्योंकि ये जो करी पत्ता है इसको हम लोग अच्छे से पहले साफ़ सुथरा करेंगे, नहीं तो इसमें जो धूल मिट्टी चिपका होता है वो हमारे रेमेडी को ख़राब कर सकता है। आप लोग कहाँ कहाँ से हमारे वीडियो को देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा, इससे हमें पता चल पाएगा हमारा वीडियो कहाँ कहाँ तक पहुँचा है। और जो कोई हमारे नए दोस्त हमसे जुड़ रहे हैं तो प्लीज़ रिक्वेस्ट करती हूँ कि चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कीजिएगा। अब इसमें डालना है हमें पानी, और पानी डालने के बाद इसको अच्छे से धो लेना है। यदि आप लोग पापड़ बनाने के शौकीन हैं दोस्तों तो बहुत सारे वीडियोस हमारे चैनल पर पड़े हुए हैं पापड़ के, आप लोग ज़रूर से चेकआउट कीजिए। और चाहें तो आप यूट्यूब पर सर्च करके भी हमारे वीडियो को देख सकते हैं। जैसे आप सर्च कर ले mesaheli पापड़ रेसिपी, आपको बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे जो कि मैं पहले बना के डाली हुई हूँ।
अब सारे करी पत्ता को पानी से हमें अलग निकाल लेना है। और इसमें क्या-क्या डालेंगे तो वीडियो को कहीं से भी भगा भगा के ना देखें। यदि वीडियो को आप भगा के देखेंगे तो फिर आप अच्छे से समझ नहीं पाएंगे कि इसे कैसे बनाया गया है और ये हमारे बालों के लिए कैसे फ़ायदेमंद होगा, कैसे इसका इस्तेमाल करना है। तो आप लोग पूरा ही अच्छे से वीडियो देख जाइए यदि आपको बनाने हैं तो। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, थोड़ा देर पत्ती को छोड़ दीजिए पानी में, जिससे कि इसमें जो भी धूल मिट्टी हो वो पानी के अंदर जाके अच्छे से बैठ जाए और ऊपर ऊपर से जो पत्तियां हैं उसे हम लोग निकाल लेंगे। तो यहाँ पर करी पत्ता हमारा धुल चुका है। अब इसके साथ ही हमें कुछ-कुछ चीज़ें और ऐड करने होंगे, तो मैं आपको धीरे-धीरे से करके सारे ही चीज़ बताती जाती हूँ। बहुत सारे रेमेडी मैं पहले भी बालों के लिए डाली हुई हूँ। यदि आप लोग प्याज के तेल बनाना चाहते हैं बालों के लिए, प्याज का तेल बहुत ही ज़्यादा गुणकारी होता है। हमारे चैनल पर वीडियो पड़े हुए हैं, आप लोग ज़रूर से देखें। आप रेमेडी बनाने के लिए कोई सा भी बर्तन ले सकते हैं, स्टील का भी ले सकते हैं, लोहे का भी ले सकते हैं। तो आज मैं स्टील के कढ़ाई में ही आपको बना के दिखा रही हूँ, क्योंकि हर कोई के पास लोहे की कढ़ाई नहीं होता है। तो यहाँ पर इसमें डालना है हमें मेथी के बीज दो चम्मच। चम्मच बहुत बड़ा है तो दो बार छोटा छोटा थोड़ा थोड़ा करके डाली हूँ, यानी कि जो मसाला वाला चम्मच होता है उससे दो चम्मच हमें मेथी का बीज और एक चम्मच इसमें डालना है कलौंजी। कलौंजी क्या है, जो कि हम लोग अचार में डालते हैं ना, ब्लैक ब्लैक सा जो होता है, मंगरेला इसे बोलते हैं, तो वो एक चम्मच डालना है और दो चम्मच मेथी के बीज। आप सारी चीज़ों को ध्यान से देखें कितना क्या डाला गया है, तो आपके जो रेमेडी हैं वो बहुत अच्छा बनेंगे और बालों पर बहुत ज़्यादा फ़ायदा भी करेंगे। तो यहाँ पर आपके यहाँ कलौंजी को क्या बोला जाता है आप लोग ज़रूर से कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अब इसके अंदर डालेंगे पानी, तो आप एक गिलास भी डाल सकते हैं, दो गिलास भी डाल सकते हैं। पानी आप जितना बनाना चाहते हैं उस हिसाब से आप इसमें पानी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर एक गिलास पानी देखिए भर के अच्छे से डाल देती हूँ और ये जो रेमेडी बनेगा ना, ये दो से तीन बार के लिए बन के तैयार हो जाएगा। पानी डालने के बाद मेथी के बीज को अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप चाहें दोस्तों तो मेथी के दाना को और कलौंजी को पूरे रात के लिए पानी में डाल के छोड़ सकते हैं, जिससे कि वो और अच्छे से फूल जाए। और जब आप अगली सुबह इसको तैयार करें तो इसको बनने में ज़्यादा समय ना लगे, झटपट से बन के तैयार हो जाए। मेथी फूला रहेगा तो वो और भी ज़्यादा अच्छा बनता है। तो यहाँ पर देखिए अच्छे से इसको मिक्स कर दी हूँ। मिक्स ज़रूर से कीजिएगा, जिससे कि मेथी दाना और कलौंजी जो है वो अपना जो गुडनेस है ये पानी के अंदर अच्छे से छोड़ दे।
तो यहाँ पर मेथी दाना और जो कलौंजी है उसे छोड़ दी हूँ और जैसे जैसे ये भीगेगा सारा पानी के अंदर बैठ जाएंगे। तो अब इसको 5 मिनट के लिए छोड़ देना है इसी तरीके से। 5 से 7 मिनट आप इसको छोड़ सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए इसको छोड़े हुए 5 मिनट के करीब हो चुका है। अब इसके अंदर डाल देंगे जो धुला हुआ करी पत्ता है उसे। एक गिलास पानी के अकॉर्डिंग इसमें सारे सामग्री डाल रही हूँ, तो आप लोग ध्यान से देख लें। यदि आप 2 गिलास में बना रहे हैं तो ये जो करी पत्ता है इसको भी थोड़ा बढ़ा दीजिएगा और मेथी और कलौंजी को भी थोड़ा सा इसमें बढ़ा के डाल दीजिएगा। इसमें कुछ भी ऐसा नहीं डाला जाएगा जो कि आपके बालों को नुकसान पहुंचाए। आप खुद देख ले, करी पत्ता जो है हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। आप सुबह में खाली पेट में करी पत्ता 2 से 3 ऐसे ही चबा चबा के खा लेते हैं तो भी आपके बाल जो हैं झड़ना एकदम से रुक जाएंगे कुछ दिन के इस्तेमाल से। अब ऐसा नहीं है दोस्तों कि 1 से 2 बार ही आप लोग खाएंगे और तीसरे दिन बोलेंगे कि बाल तो झड़ना रुक नहीं रहा है। कोई भी चीज़ धीरे धीरे से असर करता है। तो आप लोग भी कोई रेमेडी बनाते हैं तो उस पर थोड़ा विश्वास रखिए, थोड़ा उसको टाइम दीजिए, तभी आपको वो फ़ायदा दिखाएगा। अब इसमें डालेंगे 1 चम्मच भर के चाय पत्ती। आप चाय पत्ती की जगह पर चाहें तो कॉफ़ी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। चाय पत्ती जो है हमारे बालों को कलर देता है, बालों को अच्छा से चमकदार बनाता है। तो कंडीशनिंग का काम जो है चाय पत्ती करता है हमारे बालों में। तो 1 चम्मच भर के इसमें चाय का पत्ती डाल दें। इससे क्या होता है, चाय की पत्ती से जो इसका कलर है, यदि आपके बाल 1-2 सफ़ेद होने शुरू हुए हैं या आपके बाल में थोड़ा चमक चाहिए, आपको हल्का सा रेडनेस चाहिए, तो ये चाय पत्ती जो है अपना काम दिखाएगा। तो आप लोग 1 चम्मच भर के चाय पत्ती डालिएगा 1 गिलास पानी में। अब ये सारी चीज़ें इसमें पड़ चुके हैं। अब पड़ने के बाद देखिए धीरे धीरे से जैसे ही इसको छोड़ी हूँ कुछ देर, तो चाय का पत्ती और मेथी का दाना मिल के जो पानी का कलर है वो चेंज कर दिया। आप देख पा रहे हैं, जब तक इसे अभी कुछ भी नहीं किया गया है। तो अब चलिए इसको बना के दिखाती हूँ कि इसको बनाना कैसे है, कितना समय तक लगाना है, कितना समय रखना है। तो सारे जो चीज़ें हैं वो आगे आप वीडियो में जान पाएंगे। तो यहाँ पर ये जो कढ़ाई है छोटा सा, इसको चढ़ा देंगे चूल्हे पर। और शुरू शुरू में चूल्हे के आंच को यानी कि गैस के फ्लेम को हमें थोड़ा तेज़ रखना है। तेज़ रखने से क्या होगा, ये थोड़ा गर्म हो जाएगा जल्दी, और गर्म होने के बाद ये पकना शुरू हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर देखिए अब जो ये पानी है गर्म हो चुका है और हल्का हल्का सा जैसे जैसे पकेगा इसमें कलर आना शुरू हो जाता है। तो शुरू का आप 2 से 3 मिनट हाई फ्लेम पर इसको पकाएं और उसके बाद फ्लेम को लो कर दें।
लो क्या मीडियम कर दीजिए और मीडियम फ्लेम पर इसको इतना अच्छा से पकाइए कि जो इसमें चीज़ें पड़े हुए हैं, जैसे कि मेथी दाना हो गया, कलौंजी हो गया, जो दाना वाला इसमें पड़ा हुआ है सामग्री, वो अच्छे से पक जाए। पकेगा जितना अच्छा उतना ही अच्छा आपके पानी जो है वो कलर पानी में आएगा और करी पत्ता भी अच्छे से पक जाना चाहिए, तभी ये फ़ायदेमंद पानी जो है आपके लिए बनके तैयार होगा। और इसको आप दो तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों। ये जो पानी बन रहा है ये जादुई पानी है, बहुत ही ज़्यादा ये पावरफुल पानी बनेगा आपके हेयर के लिए, आपके हेयर लॉस नहीं होंगे इसको लगाने से। और बहुत ज़्यादा गुच्छे में यदि बाल पहले झड़ रहे हैं तो वो धीरे धीरे से झड़ना रुक जाएंगे। बालों की ग्रोथ भी होगी, बाल आपके तेज़ी से बढ़ना भी शुरू हो जाएंगे। वो कैसे? तो करी पत्ता के वजह से। और मेथी जो है आपके बालों से डेंड्रफ को हटाएगा। तो आप लोग बहुत सारे वीडियोस देखे होंगे मेथी दाना वाला, तो वाकई ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करता है, आप लोग लगा सकते हैं। तो अभी देखिए पानी जो है बहुत अच्छे से गर्म हो गया है और ये अच्छा खासा उबलने भी लगा है। दोस्तों अभी कर देंगे गैस के फ्लेम को थोड़ा कम। यदि बहुत ज़्यादा तेज़ फ्लेम पर आप इसको पकाते हैं तो क्या होता है कि ये पानी जो बहुत ज़्यादा जल जाएगा और जो चीज़ें इसमें ऐड किए गए हैं वो अच्छे से पक नहीं पाएंगे, अच्छे से फूल नहीं पाएंगे। यदि आप आपके पास सूखा हुआ आंवला पड़ा हुआ है तो आप इसमें दो चार आंवले का टुकड़ा भी डाल सकते हैं। अब इसको पूरा पंद्रह मिनट तक पकाई हूँ, आंच को थोड़ा सा कम कर करके, और ये पानी जो है हमारा बनके तैयार हो गया है। अब इसको लगाना कैसे है, तो पूरा पानी को एक बार आपको छान लेना है, लेकिन जितना आप यूज करेंगे उतना पानी को अलग कर लेना है। और इसको आप लगाने से पहले इसमें आधा चम्मच के जितना हमें ऐड करना है कोई भी तेल, तो इसमें नारियल तेल और तिल का तेल, आप दोनों में से कोई एक तेल यूज कर सकते हैं। और जो बचा हुआ पानी है उसमें हमें तेल बिल्कुल भी यूज नहीं करना है, उसको छान के ठंडा करके फ्रिज में आप स्टोर कर लें। और तीन से चार बार आप इसका स्प्रे जो है अपने बालों में कर सकते हैं, इतना दिन तक ये ख़राब नहीं होता है। तो इसमें से थोड़ा सा पानी को छान के और बताती हूँ कि कैसे लगाना है। आप इसको दिन में चाहें तो अपने बालों पे स्प्रे कर सकते हैं। जब एक बार स्प्रे करें वो सूख जाए तो फिर दोबारा से स्प्रे कर लें, यानी कि बाल में जितना ज़्यादा इसका स्प्रे करेंगे और सुखाएंगे उतना ही ज़्यादा ये आपके बालों को मजबूत बनाएगा और उतना ज़्यादा टाइम तक आपके बालों में ये लगा रहेगा। आप चाहें तो इसी पानी में शैम्पू मिक्स करके भी अपने बालों में लगा सकते हैं।
आप चाहें तो इसी पानी में मेहंदी घोल के आप अपने बालों को कलर दे सकते हैं। तो इसका इस्तेमाल बहुत ही तरीके से आप कर सकते हैं। पानी का भी इस्तेमाल, यदि आपके पास टाइम नहीं है मेहंदी लगाने का तो आप इसका इस्तेमाल पानी के जैसे कर लें और आपको बाल को धोने का कोई ज़रूरत नहीं है। ये जो है आपके बाल में जाने के बाद सूख जाएंगे और आपके बाल में ऐसा कुछ नहीं लगेगा कि बहुत ज़्यादा चिपचिपा है, कहीं मैं जा नहीं सकती हूँ। और लगाने से पहले अपने बालों को अच्छे से सुलझा लीजिएगा, यानी कंघी कर लीजिएगा, एकदम सीधा कर लीजिएगा बाल को। उसके बाद आपको ये चीज़ लगाने हैं। कोई भी रेमेडी आप अपने बाल पे लगा रहे हैं तो पहले बाल को सुलझा लें। तो इसमें से थोड़ा सा ले लेती हूँ और लगाने का तरीका आपको बताती हूँ। और इसको ठंडा होने के लिए साइड में रखेंगे। उसके बाद इसको छान के किसी भी कांच के बॉटल में डाल के फ्रिज में रख लीजिए, ये ख़राब नहीं होता है। और ये पानी का चमत्कार आप जब कुछ दिन लगाएंगे तो खुद ब खुद आपको समझ में आएगा। अब इसमें डालना है नारियल का तेल आधा चम्मच। आपके पास स्प्रे बोतल है तो आप उससे काम कर ले, नहीं है तो आप कॉटन के सहायते से भी पूरे बाल में इसको लगा के सूखने दें। सप्ताह में 3 दिन भी लगा सकते हैं, 4 दिन भी लगा सकते हैं, 2 दिन भी लगा सकते हैं, आप अपने हिसाब से लगाइएगा। दोस्तों कैसा लगा आज का वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा। अच्छा लगा होगा हमारा वीडियो, ज़रा सा भी हेल्पफुल लगा होगा तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलती हूँ अगले वीडियो में फिर से कोई नई टॉपिक के साथ। धन्यवाद।